नमस्कार दोस्तों, डिफेंस न्यूज़ हिंदी में आपका स्वागत है। आज की मुख्य खबरें। भारतीय नौसेना ने नौसेना सहयोगी लड़ाकू वायु वाहन की मांग की। उभरते समुद्री खतरों और युद्ध की बदलती प्रकृति के जवाब में भारतीय नौसेना ने निजी क्षेत्र की कंपनियों से नौसेना सहयोगी लड़ाकू वायु विमान यानी एनसीसीएवी विकसित करने में सहयोग करने का आह्वान किया। इस पहल का उद्देश्य समुद्र में anti access area denial denial क्षमताओं और आधुनिक एकीकृत वायु रक्षा प्रणालियों द्वारा उत्पन्न बढ़ती चुनौतियों का समाधान करना है। नौसेना का मानना है कि सीसीएवी इसकी मौजूदा लड़ाकू संपत्तियों का पूरक होगा, लागत प्रभावी हमला क्षमता प्रदान करेगा और विवादित विवादित समुद्री वातावरण में परिचालन लचीलापन बढ़ाएगा। इन चुनौतियों के मद्देनजर भारतीय सेना ने अपनी जवाबी हवाई और हवा से जमीन पर मार करने वाली क्षमताओं को बहाल करने की तत्काल आवश्यकता व्यक्त की है, खास तौर पर उच्च स्तरीय ए टू ए डी खतरों की मौजूदगी में। इन कमियों को दूर करने के लिए नौसेना सहयोगी लड़ाकू हवाई वाहन सीसीएवी विकसित करना चाहती है, जो निम्नलिखित प्रदान लाभ जो है प्रदान करेगी, जैसे कि काउंटर एयर कैपेबिलिटी हो, एयर टू सरफेस स्ट्राइक हो, कॉम्बैट मास हो रेंज के उस पर, और टीमिंग ऑपरेशन हो, अफोर्डेबिलिटी हो एंड डिप्लॉयबिलिटी हो। अगला, भारतीय वायुसेना ने स्वायत्त स्वार्म ड्रोन इंटरसेप्टर प्रणाली के विकास की मांग की है। महत्वपूर्ण प्रतिष्ठानों को निशाना बनाने वाले ड्रोन झुंडों के बढ़ते खतरे के जवाब में भारतीय वायुसेना ने निजी क्षेत्र की कंपनियों से मल्टी डोमेन लॉन्च सक्षम लॉइटरिंग एरियल इंटरसेप्टर सिस्टम के डिजाइन और विकास में सहयोग करने का आह्वान किया है। इस अभिनव समाधान का उद्देश्य झुंड ड्रोन हमलों का मुकाबला करना है, जो आधुनिक वायु रक्षा में सबसे बड़ी चुनौतियों में से एक है। इस प्रणाली में स्वायत्त मल्टी ड्रोन झुंड होंगे जो हार्ड और सॉफ्ट किल मैकेनिज्म के संयोजन से कई हवाई खतरों को बेअसर करने में सक्षम होंगे। भारतीय वायुसेना मानती है कि दुश्मनों द्वारा ड्रोन झंडों झुंडों के इस्तेमाल ने एक जटिल खतरे का माहौल पैदा कर दिया है। झुंडों को उनके वितरित स्वभाव, गति और सहयोगी व्यवहार के कारण पारंपरिक तरीकों का उपयोग करके रोकना मुश्किल है, इसीलिए इसकी मांग की गई है। अगला, उन्नत रडार और संचार कवरेज के लिए सड़क मोबाइल टेथर्ड एरोस्टेट प्रणाली की मांग हुई। भारतीय वायुसेना ने एकीकृत राडार और संचार क्षमताओं के साथ एक संयुक्त मोबाइल टेथर्ड एरोस्टेट सिस्टम को डिज़ाइन और विकसित करने के लिए निजी क्षेत्र की कंपनियों से अभिनव समाधान की मांग कर रही है। इसका लक्ष्य 80 से 120 किलोमीटर की सीमा में निम्न स्तरीय रडार और संचार कवरेज को बढ़ाना है, जिससे रेडियो लाइन ऑफ साइट द्वारा लगाई गई सीमाओं को पार किया जा सके। यह उन्नत प्रणाली विशेष रूप से दूरस्थ और चुनौतीपूर्ण वातावरण में हवाई वस्तु का पता लगाने, ट्रैकिंग और संचार रिले को बेहतर बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगी। वायु रक्षा और निगरानी की बढ़ती जटिलता के लिए ऐसी प्रणालियों की आवश्यकता होती है जो कम ऊंचाई पर लंबी दूरी की रडार कवरेज और प्रभावी संचार प्रदान कर सके। पारंपरिक जमीनी आधारित प्रणालियाँ पृथ्वी की वक्रता और इलाके में बाधाओं के कारण सीमाओं का सामना करती हैं, जो रेडियो लाइन ऑफ साइट को प्रभावित करती हैं। अगला, भारत फोर्ज हल्के टैंक के विकास के लिए तैयार। इस साल की शुरुआत में भारत फोर्ज के चेयरमैन और प्रबंध निदेशक सीएमडी बाबा कल्याणी ने एक साहसिक घोषणा करके भारतीय रक्षा क्षेत्र में हलचल मचा दी थी। कंपनी 25 टन से कम वजन का एक हल्का टैंक विकसित कर रही है। यह कदम भारत के सैन्य हार्डवेयर उत्पादन में आत्मनिर्भरता की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम है। इस परियोजना ने रक्षा उत्साही लोगों की कल्पना को आकर्षित किया है, क्योंकि लाइट टैंक की एक कथित सीएडी छवि ऑनलाइन प्रसारित हो रही है। हालाँकि छवि की प्रामाणिकता अभी भी अपुष्ट है, लेकिन वह इस अभिनव वाहन की संभावित विशेषताओं की एक झलक प्रदान करती है। अगला, एरो आर्क ने भारतीय सेना को 100 रोबोटिक खच्चर सौंपे। नई दिल्ली स्थित रोबोटिक्स कंपनी एरो आर्क ने भारतीय सेना को 100 रोबोटिक खच्चरों की डिलीवरी सफलतापूर्वक पूरी कर ली है। इस इन उन्नत ग्राउंड रोबोट को विभिन्न परिचालन वातावरण में सैनिकों की क्षमताओं को बढ़ाने के लिए डिजाइन किया गया है। रोबोटिक म्यूल एक बहुमुखी और टिकाऊ प्लेटफॉर्म है जो सीढ़ियाँ, खड़ी पहाड़ियाँ, चट्टानों और मलबे के मैदानों सहित चुनौतीपूर्ण इलाकों में नेविगेट कर सकता है। इसकी I P sixty seven rating चरम मौसम की स्थिति में भी मजबूती और विश्वसनीयता सुनिश्चित करती है। रोबोट 40 से 55 डिग्री सेल्सियस तक के तापमान में प्रभावी ढंग से काम कर सकता है।
जिससे यह विविध भौगोलिक क्षेत्रों में तैनाती के लिए उपयुक्त है। अगला, स्वदेशी एयरो इंजन घटक उत्पादन में सफलता मिली डीआरडीओ को। डीआरडीओ ने एयरो इंजन के एक के लिए स्वदेशी उच्च दबाव कंप्रेसर ड्रम के सफल विकास के साथ भारत के एरोस्पेस उद्योग में एक महत्वपूर्ण उपलब्धि हासिल की है। यह सफल तकनीक विदेशी आपूर्तिकर्ताओं पर निर्भरता कम करेगी और रक्षा विनिर्माण में भारत की आत्मनिर्भरता को मजबूत करेगी। इस इंजन के महत्वपूर्ण घटक हैं जो संचालन के दौरान अत्यधिक तनाव और तापमान के अधीन होते हैं। इंजन के प्रदर्शन और सुरक्षा को बनाए रखने के लिए इनका समय पर प्रतिस्थापन आवश्यक है। परंपरागत रूप से भारत इन उच्च मूल्य वाले घटकों के लिए विदेशी निर्माताओं पर निर्भर रहा था। अगला, राफेल एफ फाइव मानक के लड़ाकू मानव रहित लड़ाकू हवाई वाहन कार्यक्रम जो है वो शुरू हो गया है। इस दिन फ्रांस के सशस्त्र बलों और सैन्य दिग्गजों के मामलों के मंत्री सेबेस्टियन लेकॉर्नू ने मानव रहित लड़ाकू हवाई वाहन यानी यूसीएवी के विकास की घोषणा की, जो 2030 के बाद भविष्य के राफेल एफ फाइव मानक का पूरक होगा। यह घोषणा सेंट डिजियर एयरबेस पर फ्रांसीसी सामरिक वायुसेना की साठवीं वर्षगांठ के अवसर पर आयोजित एक समारोह में की गई। धन्यवाद।